नैतिक शिक्षा भाग दो, पुस्तक पंडित श्री राम शर्मा आचार्य द्वारा लिखित, ऑडियो चौदह। ढलती आयु का उपयोग। भारतीय परंपरा के अनुरूप मानव जीवन चार भागों में विभक्त है। इस विभाजन को चार आश्रम कहते हैं। मनुष्य यदि सौ वर्ष पूर्ण आयु मानी जाए तो इसमें से पच्चीस वर्ष ब्रह्मचर्य, विद्याध्ययन और शरीर पुष्टि के लिए, पच्चीस वर्ष पारिवारिक उत्तरदायित्व को निभाने के लिए, पच्चीस वर्ष परिवार को स्वावलंबी सुसंस्कृत बनाने की देखभाल रखते हुए आत्मविश्वास एवं लोक मंगल की संयुक्त साधना के लिए तथा अंतिम पच्चीस वर्ष घर परिवार की मोह ममता से छुटकारा पाकर परिभ्रमण करते हुए विश्व मानव के लिए, परमात्मा के लिए अपना पूर्णतः समर्पण करने के लिए है। इन चार अवधि विभाजन को चार आश्रम, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास कहते हैं। यह ऐसा संतुलित विभाजन है कि जब तक इसे क्रियान्वित किया जाता रहा है, यह देश संसारवासियों की दृष्टि में स्वर्ग और इस देश का नागरिक देवता की तरह आदर्श एवं अभिनंदनीय माना जाता रहा। जीवन का यह विभाजन क्रम प्राचीन काल की तरह आज भी आवश्यक एवं उपयोगी है। यह सभी जानते हैं कि जीवन का आरंभिक चौथाई भाग शारीरिक और मानसिक विकास के लिए है। संयम, व्यायाम, विद्या अध्ययन, अनुशासन आदि सत्प्रवृत्तियों के निरंतर रहकर ब्रह्मचारी वर्ग भावी जीवन की आधारशिला सुदृढ़ करता है। जिसने यह मूल्यवान समय उच्च श्रृंखलता में गंवा दिया, वह शेष सारा जीवन रोते कलपते ही गुजारेगा। युवा अवस्था उपार्जन, उत्पादन, अभिवर्धन एवं स्थिरता उत्पन्न करने के लिए है। जो विवाह करना आवश्यक समझते हों और उसके लिए अपने को सुयोग्य समर्थ मानते हों, वे ऐसा कर सकते हैं। अन्यथा माता पिता, भाई बहन तथा समाज के अन्य दुर्बल परिस्थितियों वालों की सहायता करने में उस आयु को नियोजित किया जा सकता है। विवाह उचित तो है, पर अनिवार्य नहीं। गृहस्थ जीवन का अर्थ विवाह नहीं, वरन पारिवारिक सुव्यवस्था के लिए अपना कर्तव्य एवं अनुदान प्रस्तुत करना। ब्रह्मचर्य अवधि में जो शक्तियाँ प्राप्त की थी, उनका उपयोग अपनी तथा दूसरों की पारिवारिक संस्था के विकास के में किस तरह किया जा सकता है, यही गृहस्थ जीवन की साधना है। व्यक्तिगत जीवन की दृष्टि से यह आधा जीवन अपने व्यक्तित्व और परिवार के लिए नियोजित है। यूँ उसमें भी जीवनोद्देश्य की पूर्ति के लिए समय समय पर बहुत कुछ करते रहा जा सकता है।
इसके उपरांत वानप्रस्थ की स्थिति आती है। उसमें समर्थ और वयस्क बच्चों को स्वावलंबी बनाना चाहिए। बूढ़े लोग अपना ही आधिपत्य नियंत्रण घर परिवार पर बनाए रहे तो बच्चे अनुभवहीन और अनुत्तरदायी बने रहेंगे और बूढ़ों के न रहने पर भारी कठिनाई अनुभव करेंगे। नवयुवकों को में जोश तो बहुत होता है, पर अनुभव के अभाव में वे अक्सर भूलें करते रहते हैं। इसलिए परामर्श, मार्गदर्शन एवं देखभाल की आवश्यकता बड़े लोग पूरी करते रहें। बाकी काम उन्हें अब करने और संभाल देने, संभालने दें। बड़े बच्चे अपने छोटे भाई बहनों को संभालें। इस प्रकार व्यवस्था बना देने पर जो समय और मानसिक शक्ति बचे, उसे अपनी आध्यात्मिक समर्थता बढ़ाने के लिए साधना, स्वाध्याय, संयम एवं सेवा में लगना चाहिए। यही पूर्णता के लक्ष्य की प्राप्ति की दिशा में आगे बढ़ने की तैयारी है। ब्रह्मचर्य अवधि में लौकिक जीवन की प्रगति एवं स्थिरता के लिए तैयारी की गई थी। वानप्रस्थ में आध्यात्मिक जीवन की परा, जीवन की परमात्मा, विश्व मानव की सेवा, साधना करने के लिए अग्रसर होते हैं। यह अति महत्वपूर्ण समय है। इसमें बच्चे भी सुयोग्य बनते हैं। अपनी आंतरिक प्रगति का भी अवसर मिलता है और उसी अवधि में लोक मंगल में वे महत्वपूर्ण कार्य बन पड़ते हैं। उन जिनके ऊपर किसी समाज या राष्ट्र की वास्तविक प्रगति निर्भर रहती है। पचपन वर्ष की आयु में अध्यापक पद से रिटायर एक व्यक्ति ने विद्या की साधना प्रारंभ की। लोगों ने कहा, यह भी कोई पढ़ने की आयु है? इस पर उन्होंने कहा, यदि मनुष्य घर गृहस्थी के मोह का परित्याग कर सके तो इस आयु जैसा बौद्धिक और आत्मिक विकास किसी आयु में भी नहीं हो सकता। उन्होंने अपनी साधना प्रारंभ की। सारी दुनिया में वेदों का पहला विद्वान होने का गौरव पाया। यह और कोई नहीं, संत जीवी पंडित दामोदर सातवलेकर थे। जीवन का लक्ष्य पूर्णता प्राप्त करना है। अपूर्णता मानवीय दुर्बलता, आत्मनिरीक्षण, आत्मशोधन, आत्मसुधार एवं आत्मविकास के चार आधारों पर अवलंबित हैं। चिंतन और मनन के द्वारा आत्मनिरीक्षण, आत्मसमीक्षा अपने दोष दुर्गुणों को प्रकाश में लाती है। आत्मसुधार के लिए शरीरगत बुरी आदतों और मनोगत दुष्प्रवृत्तियों से संघर्ष करके पुराने क्रम में आमूलचूल परिवर्तन करना पड़ता है। तपश्चर्या इसे ही कहते हैं। तप साधना का यही उद्देश्य है। यह वनवास की तरह घर में रहकर भी की जा सकती है। वानप्रस्थ इसी प्रयोजन के लिए है। लोक मंगल में सेवा संदर्भ में संलग्न रहने से आत्मविकास होता है। जिस स्वार्थपरता के साथ हम अपने निजी प्रयोजनों में अब तक लगे रहे, उसी तत्परता के साथ लोक मंगल और परमार्थ प्रयोजन में रस लेने लगे तो समझना चाहिए कि आत्मविकास की प्रक्रिया चल पड़ी। अपनेपन की परिधि से निकलकर विश्व मानव की सेवा में अपने समय, मन तथा धन को नियोजित करना होता है। वानप्रस्थ साधना का यही क्रम है। और भारतीय परंपरा के अनुरूप हमारा ढलता जीवन 50 से 75 तक की आयु इसी में नियोजित होनी चाहिए। एक साधु ने एक सदगृहस्थ को समझाया, तात, यही अवस्था है जब तुम्हें आत्मोत्थान की साधना में जुट जाना चाहिए। घर का मोह त्याग कर समाज को अपने अनुभवों का लाभ और लोक श्रद्धा का आनंद लेना चाहिए। लेकिन बुढ़े के मन में नाती पोतों का मोह समाया था। बोला, महात्मन, मेरे बिना बच्चे कैसे रहेंगे? वृद्ध घर लौटा। वृद्धावस्था का शरीर रात को नींद जल्दी टूट गई तो उसे लगा बगल के कमरे में कोई बात कर रहा है। ध्यान देकर सुना तो पता चला उसी का लड़का और बहू बात कर रहे हैं। बुढ़ा दिन रात खांसता है, मरता भी नहीं, अपनी टांग अड़ाता रहता है। अपमान सहकर बुढ़े को समझ में आई और तब उसने घर त्यागा। व्यक्ति और समाज दोनों के ही कल्याण की दृष्टि से वानप्रस्थ की उपयोगिता असाधारण है। इससे समय रहते बड़े बच्चे सुयोग्य बन जाते हैं और अपने पारिवारिक उत्तरदायित्व को समझने, निभाने लगते हैं। उनमें ज़िम्मेदारी की भावना बढ़ती है और अनुभवी बनते हैं। यह व्यवहारिक प्रशिक्षण युवा बालकों को ना मिले और वे देर तक परावलंबी बने रहें तो आगे चल के उन उनके उत्तरदायित्व संभालने, निभाने में बड़ी कठिनाई पड़ती है। परिवार को स्वावलंबी बनाना, बना देना, परिवार को स्वावलंबी बना देना उसकी एक बड़ी सेवा है। उसमें छोटे बच्चे भी अपनी ज़िम्मेदारी अनुभव करने लगते हैं और वे बिगड़ते नहीं। उपरोक्त प्रकार की व्यवस्था बनाकर ढलती आयु के हर व्यक्ति को स्वाध्याय, उपासना, आत्मशोधन की तपश्चर्या के लिए समय निकालना चाहिए और लोक मंगल की साधना में नियमित रूप से कम से कम चार घंटा समय देना चाहिए। प्रातः और सायंकाल का समय व्यक्तिगत साधना के लिए और दिन का बचा समय लोक मंगल की सेवा प्रक्रिया में लगाने के लिए नियुक्त रहना चाहिए। कहना ना होगा कि समय की आवश्यकता को देखते हुए आज की सबसे बड़ी लोक सेवा विचार परिवर्तन की दृष्टि से किए गए प्रयत्नों पर ही निर्भर है।
आर्थिक, शारीरिक या बौद्धिक सुविधाएँ बढ़ाने वाले कार्य भी यों सेवा क्षेत्र में आते हैं, पर उनका भी महत्व तभी है जब लोगों की विचार पद्धति का परिष्कार हो, अन्यथा अगणित सुख सुविधाएँ रहते हुए भी दुखी मन रहेगा। सुखों की मूल भित्ति उच्च विचारणा ही है। समाज में विचारशीलता, विवेकशीलता और सद्भावना बढ़ सके, ऐसे लोक सेवा के कार्यों को हाथ में लेना वानप्रस्थ साधना का अविच्छिन्न अंग है। इस साधना की उपलब्धि का पूरा लाभ एवं आनंद उठाया जा सकता है। सत्कर्मों से भी शुभ संस्कार बनते हैं और वे ही हमारी प्रधान आध्यात्मिक पूंजी है। सद्भावना अभिवर्धन की लोक सेवा उसी प्रयोजन की पूर्ति करती है। वानप्रस्थ में साधु ब्राह्मणों जैसी लोकमानस की परिष्कृत करने की सेवा साधना करनी होती है। जब तक वानप्रस्थ प्रणाली जीवित रही, देश को लाखों लोकसेवी, अनुभवी और सुयोग्य कार्यकर्ता निःशुल्क मिलते रहे। उनके द्वारा जन कल्याण के असंख्य प्रयोजन पूरे किए जाते रहे हैं और अपना देश सुसंपन्न, समर्थ एवं सुसंस्कृत बना रहा। लोग स्वार्थी और संकीर्ण बनकर ढलती आयु को भी घर परिवार के लिए ही व्यय करने लगे तो लोक मंगल के लिए उच्च भावना संपन्न लोक सेवियों का मिलना बंद हो गया। व्यवसायी लोगों के हाथ सार्वजनिक क्षेत्र चला गया और समाज की भारी हानि हुई। देश के भावनात्मक अधःपतन देश के भावनात्मक अधःपतन का एक बहुत बड़ा कारण वानप्रस्थ परंपरा का लोप हो जाना ही है। समय की मांग है कि पचास वर्ष से अधिक आयु का हर व्यक्ति भले ही घर में रहे, पर आत्मनिर्माण और आत्मविकास की आध्यात्मिक प्रक्रिया को संलग्न होकर अपने और समाज के कल्याण का महत्वपूर्ण प्रयोजन करने में संलग्न हो। प्रश्न एक, पुरानी भारतीय परंपरा के अनुसार मानव जीवन कितने भागों में विभक्त है तथा क्या क्या कार्य करना होता है? दो, जब तक पुरानी भारतीय परंपरा के अनुसार जीवन निर्वाह करते रहे, उसे हमें क्या लाभ होता रहा? तीन, जीवन का प्रारंभिक चौथाई भाग क्या कहलाता है? इसका क्या महत्व है? चार, गृह गृहस्थ आश्रम के बारे में लिखिए। पाँच, वानप्रस्थ में मनुष्य घर के लिए क्या काम करता रहता है? छः, वानप्रस्थ में मनुष्य समाज के लिए किस प्रकार लाभदायक होता था? सात, अंतिम आश्रम क्या है तथा इसके कार्य क्या हैं? आठ, वानप्रस्थ परंपरा के लोप हो जाने से हमारे भारतीय समाज को क्या हानियाँ उठानी पड़ रही हैं? नौ, आपके विचार में इन चारों आश्रमों में समाज के लिए अधिक महत्वपूर्ण आश्रम कौन सा है तथा क्यों?